आप देख रहे हैं SKP Live यह तस्वीर जो हम आपको दिखा रहे हैं आदिवासी बाहुली जिले धार के नालचा विकास खंड के ग्राम दुगनी खालसा किये जहां पर प्रात्मिक विद्ध्यारतियों के शात्र शात्राएं सलक किनारे तिरपाल में बेटकर अध्यन कर रहे हैं देश आजादी के अमरत महोत्सव से शेताब्धी महोत्सव की तरफ बढ़ रहा है लेकिन आदिवासी छेत्रों में व्यवस्थाएं दम तोड़ती हुँ नजर आती है खुले आस्मान के नीचे विद्ध्यारतियों के भविष्य को गड़ा जा रहा है आदिवासी बाहुली दुखनी खालसा गाउं के विद्ध्यालय में 32 विद्ध्यारतियों विद्ध्यालय के शिक्षी का के साथ ग्रामीन अपने गाउं के बच्चों के भविश्य को लेकर चीनती ते, कई बार पत्र लिखे गए, पंचना में बनाये गए, लेकिन इस्थिती में कोई सुधार नहीं हुआ, यहां दशकों पुराना प्रात्मिक विद्यालय का भवन बहच जर जर और खतरनाक इस्थिती में पहुँच चुका है, छट से लगातार प्लास्टर गिर रहा है, गड़े हो गए है, दिवारे कमजोर हो गई है, विद्यालय का भवन जर जर है, शिक्षिका बच्चों को तिरपाल में बिठाक कर पढ़ाने पर मजबूर है, शाशन की गाइडलाइन के अनुसार मद्यान ब यह बाहर करवाया जा रहा है, वर्षया शुरू होते ही छुट्टी कर दी जाती है, देखें खबर SKP लाइव नियुस पर, स्कुल काफी टाइम से लग रहा है, मतलब बाहर अभी बारिश की वज़ए से बाहर लग रहा है, तो बाहर बारीश की वज़ए क्यों लगा रहे हैं? किचन नो रही है फिर किचिन की भी इस्थिती एसी एस तो वो क्या है कि बाई यां समु वाली है वो जो उनके घर सो बना चला रही है अच्छा किते स्कूल में बच्चे होंगे 32 के सम्थिंगे सर आपने इसके शिकायद की किसी को हां जानकारी तो दी थी मतलब यह सब पंचन से दर जर उटती गें बहुत चुकी है जिटे जिटी निचे गिरने लग रहे हैं तो बच्चे टेम मैंने अंदर इसकुल अंदर से बाहर बेटे हैं और किचन और यह कैसे बनाते है यह से घर से बना के लाजते अधिकारियों के आपने शिकायद की चीच की लिए नहीं ने बोला हो जाएगा आस्वसन देते रहे लेकिन आज तक शिकायद का निरा करण नी हूँ कितने बच्चे इसकूल में यापर बगतिर बच्चे के लगबग है आपका नाम क्या है दिने ठड़ा सट पन्मेगा पर इंचायद मेड़म आप इहां कब से इसकूल लगा रहे हूँ और अभी करीबन महीने बड़ से तो मैं बाहर पेड़ के नीचे ही लगा रहे हूँ तो कि या बच्चों को बिठाना के लाती है जरag कर में पना के दिया रहे है इंपने अदिकारियों को भी लिक्र दे दिया है कि और दिets feelings मेरे पास अभी 32 हैं 32 बच्चे आपका क्या नाम है मेरा नाम आनुसुया पांडग प्रात में से पहले डुकने खाल सा